बैक्त्रों जनगरना क्या है ये तो आप जानते ही होंगे जनगरना याने कि पृत्यक दर्स वर्ष में की जाने वाली एक एसी गर्णा या ऐसा सर्वेकशण जिसके दोारा हम देश की जनसंखया और जनसंख्या से संबंधित कुछ महत्वपूर्ट, तथ्यों या सूचनाओं को प्राप्त करते हैं जैसे अगर हम भारत में 2011 में की गई जनगर्ना की बात करे तो हम देखते हैं कि अगर हम 36 गड़ के परिप्रेक्ष में इसको ले तो 36 गड़ की जनसंख्या जनगर्ना 2011 के नुसार 2 करोड 55 लाग 45,198 थी इसमें अगर हम सरवाधिक जनसंख्या की बात करें तो रायपूर की जनसंख्या सबसे जादा थी याने की 21.6 लाग थी बिलासपूर 19 लाग दूसरे क्रम में था और दूर्ग जो है वो तीसरे क्रम में 17 लाग जनसंख्या के साथ था अगर हम यहाँ पर सबसे कम जनसंख्या वाले चेत्री की बात करें तो नारायपूर की जनसंख्या सिर्फ 1.39 लाग थी इस तरह से पूरे देश में 36 गड़ में जनसंख्या के अधार पर जो 36 गड़ का इस्थान था वो सोलवा था ऐसे ही अगर हम साक्षर्ता की दर की बात करें तो साक्षर्ता की दर जो थी वो 2011 में अगर हम 36 गड़ की परिप्रेक्ष में बात कर रहे हैं 36 गड़ में साक्षर्ता की दर 2001 में 64.6 प्रतिशत थी जो कि 2011 में बढ़कर 70.27 प्रतिशत हो गई हैं कि अगर हम पुरूस साक्षर्ता की बात करें तो तो 8.2 प्रतिशत और महिला साकशर्टा की बात करें तो 60.2 प्रतिशत थी और साकशर्टा की क्रम में भारत में 5.jbatagasita 10.1, 6 3.00 तो ये जो संख्यात्मक करें जनसंख्या जंगर्ना की बात करें या साक्षर्ता दर की बात करें ये जू नंबर हमको मिल रही है सरवेकषर्ण के द्वारा इने ही जे जी संख्यात्मक रूप को लिएween कहते हैं आकड़े में ये जो संख्या ये हमारे लिए आकड़े कहलाती है और इन सुचनाओं को प्राप्त करने के लिए हम जिन प्रक्रियाओं जिन विधियों का प्रयोग करते हैं जिस क्रम से होकर हम गुजरते हैं इसे प्रक्रिया को हम कहते हैं आकड़ों का संकलन तो आज हम पढ़ेंगे आकड़ों का संकलन अर्थशास्तर के अंतरगत हमने देखा कि किन किन दशाओं में हम इसमें सांखी की का उपयोग करते हैं जब हमको किसी चीज पे सर्वे करना होता है तो हम प्रक्रिया बद्ध रूप से उस सर्वे को करते हैं पिछली अध्यायो में हमने देखा कि इन सर्वे के लिए यानि कि आकडों को एकत्र करने के लिए हम सबसे पहले आकडों का संकलन इस प्रक्रिया को अपनाते हैं तो आकडों के संकलन के लिए जिन आकडों को हमको संकलित करना होता है वे सारे आकडे दो प्रकार में विभक्त होते हैं कौन-कौन से दो प्रकार हैं जिन में हम आकडों को संक्वित करते हैं गात्मी काक्डे यानि की प्रात्मिक समंग primary data ड्ृत्यक आकडे यानि की दृतियक समंग secondary data तो प्रात्मी काक्डे क्या और अग्डे क्या है इनकी विशेस्ताए और किन-किन चीजों काईस्प्रावेश होता है कौन से इनके गुड होते है कैसे हम इनको संकलित करते हैं ये सारी बाते हम इस अध्याय में पढ़ेंगे सबसे पहले हम देखेंगे कि primary data यानि कि प्रात्मिक समंग प्रात्मिक आकड़ी क्या है प्रात्मिक आकड़ों की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम होरेक्स सेक्राइट्स्ट की एक परिभाशा को देखते हैं जिनके अनुसार प्रात्मिक समंकों से तात्पर या है कि वे मौलिक हैं अर्थात जिनका समुही करण बहुत ही कम या बिल्कुल नहीं हुआ है घटनाओं का लेखन या गड़ना उसी तरह से किया गया है जैसा की उन्हें पाया गया है वे मुख्य रूप से कच्चे माल की तरह होते हैं तो अगर हम सेक्राइट्स्ट की इस परिभाशा का विसलेशन करते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से हम प्रात्मिक आकड़ों को समझ सकते हैं प्रात्मिक आकड़ों को समझने के लिए हम इसको कुछ बिंदों में विभाजित कर देंगे जैसे कि पहली बात यह हम कह सकते हैं कि यह जो आकड़े हैं यह प्रात्मिक जैसे कि नाम से ही स्पस्ट है किसी अनुसंधान करता द्वारा जो रिसर्चर है जो अनुसंधान कर रहा है उसके द्वारा पहली बार एकत्र किये जाते हैं जैसे नाम से प्रात्मिक याने कि पहली बार विल्कुल नय होते हैं पहली बार इनको कहीं से एकत्र किया जाता है दूसरी अगर हम इस पर गौर करें तो हम देखते हैं कि प्राथमिक आकड़ा एकत्र करने के लिए जो अनुसंधान करता होता है जिसको सर्वे करना होता है वो वेक्ति स्वेम उस छेत्र में जाता है उस चेत्र में और स्वेम जाकर वो स्वेम जिनसे उसको डाटा एकत्र करना है जिनसे आकड़े लेने हैं उन्से वो बातचीत करता है या जो आखड़े हैं यह रोम मिटेरियल है बिल्कुल कच्छे माल की तरह है यानि जैसा सामने वाले वैक्ती ने कहा हमने एज इस उसको वैसा ही लिखा बिल्कुल वैसा ही हमने उसका अध्यन किया है और उसके बाद जब यह कच्छे माल यानि कि वहां कर जब मिल जाते हैं तो प्रामरी जो वेक्ति वो रहता है नुसंधान करता जो रहता है स्वयम उनका विसलेशन करता है उस जो भी उसको आकड़े मिलते हैं उस पे वो स्वयम अध्यान करता है स्वयम उनका विसलेशन करता है तो इसके लिए प्रात्मिक आकड़ों को एकत्र करने के लिए सांखिकी क कि बहुत से रीतियों का प्रियोग किया जाता है फिलाल इस इन बिंदों की अधार में यह समझा भी तक कि वास्तों में प्रात्मिक मीख अकड़े होते या उनकी कौन-कौन से विश्यस्ताएं होती है अब हम देखते हैं कि दृतियक आकड़े कौन से होते हैं डृतियक आकड़ों के लिए हम देखेंगे एम एम ब्लेयर की एक परिभाशा एम एम ब्लेयर के अनुसार दृतियक समंक वे समंक है जो पहले से ही अस्तित्तु में रहते हैं जो वर्तमान प्रश्णों के उत्तर के अत्रिक्त किसी अन्युद्देश से एकत्रित किये गए हैं अगर हम ब्लेयर की परिभाशा के आधार पर दृतियक समंक का अर्थ जानना चाहें एक इसका विसलेशनात्मक अध्यान करना चाहें तो कुछ बिंदूओं के आधार पर हम इसका अध्यान कर सकते हैं कौन-कौन से बिंदू निकाल सकते हैं पहली बात तो यह कि मॉलिक नहीं होते हैं जैसा हमने प्रात्मी काक्डो की बारे में पढ़ा की मॉलिक होते हैं फेस्टू फेस जो अन्य संधान करता होता है वह बात करके एकत्र करता है लेकिन यह जो आकडे होते हैं ये मौलिक नहीं होते हैं क्योंकि अन्य व्यक्ति से हम को इसको प्राप्त करना होता है कैसे हम न्य व्यक्ति द्वारा एकतर किय जा चुके हैं आप हम उनसे मांग के वापस अपने यूज में हम उसको ला रहे हैं वैसे ही इनका विसलेशन अगर हम विसलेशन की बात करें तो हमने प्रात्मिक समंगों में देखा था कि इनका संकलन करने के बाद उस वेक्ति द्वारा विसलेशन भी कर लिया जाता है जिसने इसका संकलन किया ह याने जब दृतियक रूप में जब वो हमको प्राप्त होते हैं तो अल्रेडी उनका संग विसलेशन किया जा चुका होता है वैसे ही इसमें एक चीज़ और देखनों को मिलती है कि अप प्रत्यक शुरूप से प्राप्त होते हैं जैसे कि हमने प्राथमिक समंगों में पढ़ रहा होगा वह एकत्र करके लाया रहा होगा हम उससे जाके मांग लेते हैं उस आकड़ों को हम डारेक्ट फेस टू फेस जाके जिनके बारे में हमको जानकारी चाहिए हम उनसे बात नहीं करते एक अगर हम दृतियक समंग और प्रात्मिक समंग को और अच्छी से जानना चा कि प्राथमिक समंख ऋते हैं वो पहली बारेकतर व्यक्ति उठा लेता है और दूसरा अंतर इसमें कि देखने को मिलता ही कि प्रात्मिक समंघ बिलकुल वी इन तरीके से एकत्र किये जाते हैं खुद जो अनुसंधान करता होता है उस छेत्र में जाता है खुद उन व्यक्तियों को ढूंडता है उनसे बाते करता है तो प्रात्मिक समंगों के अगर हम बात करें तो उनमें धन श्रम समय यह सब बहुत ज्यादा लगता है अब एक जरृत रृत्याक अगर हम दृत्यग समंगों के बात करें तो क्योंकि यह पहले से ही कह सरवे हो चुका है तो सिर्फ हमकों वह आकड़े उठाने होते हैं तो यहां पे धन-ट्रम यह समय बहुत अधिक नहीं लगता है वैसे अगर मंतर की बात करें तो हमने पहले भी देखा कि जो प्राथमिक समंग होते हैं उनकों क्या बोलते हैं जैसा हमने सुना वैसा हमने लिखा कच्चे माल की तरह है लेकिन वो निर्मित हो जाते हैं तो वो कौन ले लेता है दृतियक गड़े की रूप में जब आते तो अप्रत्यक शुरूप से लेता है आकड़ों को एकत्र करता है यानि डारेक्ट या फेस टू-फेस बात करके वो नहीं लेता है आकड़ों को इसी तरह अगर हम देखे तो प्रात्मिक समंक में हमको जो जानकारी मिलती है वो बिलकुल नई जानकारी होती है लेकिन दृत्यक में जब वो जानकारी आती है तो पुरानी हो गई रहती क्योंकि उसका आधार क्या होता है प्रात्मिक समंक तो इन अंतरों के आधार पर हम प् कर रहे हैं तो उनके संक्लन की भी बहुत सारी रीतिया होती है उसी तरह प्रात्मिक समंगों के संक्लन की भी बहुत सारी रीतिया होती है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रात्मिक समंगों को संक्लित करने यानि प्रात्मिक आकडों को एकत्रित करने की कौन-कौन से रीति कि पहली हम्रीती जो पढ़ेंगे वह gotta व्यक्तिगत अनुसंधान अब जैसे कि यहाँ पर नामसे दिख रहाए प्रत्यक्श मतलब Já प्रत्यक्ष रूप से जाकर फेस टू फेस रिसर्च करता है तो कौन कौन सी चीजे इसमें आ जाती है इसकी मीनिंग के कॉडिंग इसको बिंदुवार समझेंगे तो और अच्छे से समझ पाएंगे कि एक तो वह व्यक्ति स्वेम जाता है जहां पर उसको जिसके लिए उसको रिसर्च करना होता है दूसरी बात वह स्वेम बातचीत करता है जिससे भी उसको आकड़े चाहिए होते हैं उससे वह व्यक्ति स्वेम जाके बातचीत करता है तीसरी अगर हम प्रशना वाली की बात करें तो प्रशना वाली वह खुद से तयार करता है हमने पहले भी आपको को प्रेशन वाली में बताया है आगे आने वाले स्टैप्ट जो मरें रहेंगे उसे और प्रशन वाली की बारे में बहुत अच्छ से पढ़ेंगे तो यहां पर मुखी है कि प्ररत्यक्ष्ट वेक्ति अनुसंधान में जो रिसर्चर होता है वह स्वेम उसुंस परेश्चना को तयार करके ले जाता है कि यहां पर उस व्यक्ति की वेवहार खुशलता बहुत जादा माईने रखती है जो वेक्ति वहाँ होगा सामने वाले वेक्तिए भाशा उसके रीती रिवाजों को बहुत अच्छे से समझेगा तभी वो उन से उन सारी जानकारियों को हासिल कर पाएगा जिसकी जरूरत उसको अपने अनुसंधान में है अगर वो गुस्य से या दबाओ डाल कर किसी से कुछ पूछना चाहेगा तो जाहिर सी बात है अगर आप से भी कोई वेक्ती दबाओ डाल कर या उससे दिखा के आप से कोई जानकारी हासिल करना चाहेगा तो आप जानकारी उसे नहीं देंगे तो उसको व्यवहार कुशल होना और जिस छेत्र में वो जा रहा है वहां कि भाशा रिती रिवाजों के बारे में परचित होना भ को क्या समय दिया जाएगा किस समय उनके अनुसंधान करता प्रश्णावाली भरवायेगा तो इन सब चीजों का ध्यान होना बहुत जरूरी है प्रात्मिक समंगों का संकलन जब हम प्रत्यक्ष वेक्तिगत अनुसंधान विधी के गुणों की बात करें नाम से इसके सोब से कत्र कιή जाते हैं जैसे हमने अभी देखा ह erfolg की तरह होते हैं बिल्क उख्यत R. उसके बाद है संकलित समागरों में सजातियता होती है संकलित समागरी जो होती है उनमें क्यों सजातियता होती है क्योंकि प्रशनावली जो होती है वो सभी के लिए उस छेत्र में जितने लोगों से प्रशनावली भराई जाती है वो सभी के लिए एक ही प्रशनावली का प्र लगाना है इसके आधार पर तो समाने से प्रश्ण होंगे सबके लिए जैसे अगर महिला है या पूरुष है उसका क्या नाम है उसकी उम्र कितनी है उसने किस तर तक पढ़ाई की है पढ़ाई छोड़ने का उसका क्या कारण रहा है क्या वो आगे पढ़ना चाहती है तो इस पर जो अनुसंधान हो को उसमें सजातियता रहेगी उसकी बाद अगर हम देखें इसके गुणकी तो एक तो इसमें क्या होता है कि ततकाल परिवर्तन संभव हो सकता है मतलब हो सकता है कि कोई ऐसा पॉइंट निकल कर आये जिसे पूछना जरूरी था लेकिन जो अनुसंध करता है उसने अपने प्रश्णावाली में उसको नहीं दर्शाया है तो उसको और फेसे को संदेहास्पत हो रहा है तो यह सकता है कि इसका महत्यपुन्व है क्योंकि डायेक्ट फेस तू-फेस रिसर्च कर रहे हैं तो संद्यास्पत प्रश्ण जो होते हैं उनको ततकाल वहां से हटाया जा सकता है एक इसका क्यों गुण यह है कि सीमित चेत्र के जाता है तो उसके गुण अब गर हम इसके दोश की बात करें तो बहुत सारे दोश भी हम को यहाँ पर देखने को मिलते हैं कि एक तो यह बड़े छेत्र के लिए बहुत मुश्किल है जैसे मैंने भी आपको गुण में बताया कि छोटे छेत्र के लिए इसमें आसानी होती है भरवाने में लेकिन अगर छेत्र बड़ा हो जाए तो इतने बड़े छेत्र में अनुसंधान करता है कैसे जा जाके वेक्ति का तुरूप से सबसे मिले जाके तो ऐसे कंडिशन में क्या होता है समय श्रम धन इन सबका अपवय होने लगता है तो बड़े छेत्र के लिए प्रक्षिपात कर सकता है ऐसी संभावना बनी रहती है तीसरे इसके दोश के अगर हम बात करें तो हमने देखा कि सहयोग आवश्यक है जैसे मैंने बात की कि व्यवहार कुशल होना चाहिए अनुसंधान करता को लेकिन अगर वह व्यवहार कुशल है बहुत अच्छे से प् वैसे ही कई बार गलत जानकारी का भय भी बना रहता है उससे भी अनुसंधान में कईने कई कटनाय आती है गलत जानकारी का भय किस तरह होता है कि अगर किसी चीज पर सर्वे जैसे मैंने अभी आपको उधारन में बताया कि साक्षर्ता पर सर्वे किया जा रहा है अगर किस इस्त्री पुरुष ने अपने आयू गलत भर दी या उसने अपने सिक्षा का इस्तर गलत लिख दिया तो यहां पर जो रिजल्ट निकल के आएगा वो कहीं न कहीं गलत हो जाएगा तो इन सब चेजों कब है अगर हम प्रात्मिक समंगों का संकलन प्रत्यक्ष रिति विधी स करते हैं तो बना रहता है प्रत्यक्ष समंकों के संकलन में कुछ सावधानिया होती है एक हम सफपल हो पाएंगे वहार यही पहले ब Frage कि बहुत सावधानी प्रेम भाव में अपने वाले वक्ति से मिलना है और उसम प्रशनुत्तकरर करना है दूसरी बात कि हमको उनका विश्वास आसिल करना है कि जो भी जानकारी है वो उनकी बहुत ज्यादा परसनल बहुत ज्यादा व्यक्तिकत जानकारी नहीं है और जो जानकारी वो इनके हित के लिए है आप उनके हित में कुछ कारे करना चाहते हैं इसलिए आप उनसे सानी से समझ सके अगर आप हिंदी में प्रश्ण वाली का निर्मान कर रहे हैं तो साधारन हिंदी भाषा होनी चाहिए क्लिष्ट हिंदी भाषा का अगर हम आपर प्रयोग करते हैं तो शायद वो समझने वाला हिच की चाह जाएगा उसको भरना नहीं चाहेगा इसलिए नहीं ना हो कि पढ़ने माला खुद कंफ्यूज हो जाए खुद वो डाउटफूल रहे कि इसका अंसर मैं क्या दूं यह सिति निर्मित नहीं होनी चाहिए वैसे ही जो अनुसंधान करता जिस छेत्र में जा रहा है उस छेत्र की उसको पर्याप्त जानकारी होनी चाहिए य प्रत्यक्ष मौखिक अनुसंधान के विशह में जानेंगे जैसे कि नाम से दिख रहा है आपको एक तो यह अप्रत्यक्ष होता है और दूसरा मौखिक होता है यानि कि जो व्यक्ति अनुसंधान कर रहा है वो डायरेक्ट या प्रत्यक्ष रूप से जिसके बारे में उसको को जानने है उससे नहीं मिलता आप प्रत्यक्षिर्प से उससे जानकारी उसके बारे में हासिल करता है इसका सब्से अच्छा उधारण है कि अगर किसी को रिन्ड देना है आपको तो आप डारेक्ट उसे नहीं सब्सक्राइब क्या है अगर आप सको रिंड देते हैं तो वापस कर पाईगा में अगर अच्छा उधारान देखतें हैं तो उसका अउधारान देखते हैं कि कि फिल्ड districts करने होती है जोकते कि दिप पूछते हैं कि उसकी आदत कैसी है या उसका व्यभार कैसा है हम उसके दोस्त मित्र किसी रिष्टेदार से ही पूछते हैं लगबग यह भी आप प्रत्यक्ष मौकिक अन्तरगत करते हैं तो यहां पर हम रिन प्रदान करने किसी के आयका इस्तर ग्याद करने इन सब चीजों क से भी पूछ सकते हैं तो वास्तों में जानकारी हमको प्राप्त करने थी बच्चों की बारे में लेकिन हमने प्रश्ट से turtle करना है यम को कुछ-कुछ विशेस्ताय होती है कुछ उसके गुण होती है यह देखते हैं कौन-कौन से उसके विशेस्ताय होती है एक तो यह जो अप्रत्यक्ष मौकी का नुसंधान होता है यह विस्त्रिच छेत्र के लिए होता है काफी बड़े छेत्र के लिए होता है क्योंकि हमको वास प्रत्यक्ष अनुसंधान का सहारा लेना पड़ता है उसी तरह इसका गुण यह है कि क्योंकि हम प्रत्यक्ष रूप से सुचना प्राप्त करते हैं तो इसमें वै कम आता है यह सारी वुप्त सूचनाय कर लेते हैं जैसे अभी हमने उदारण में देखा कि हम किसी को रिड दे सूचना भी हम उसके बारे में प्राप्त कर लेते हैं वैसे ही यहां पर क्योंकि हम किसी दूसरे व्यक्ति से सूचना प्राप्त करते हैं तो हमारे पास इतना परियाप्त समय रहता है कि हम आराम से निर्ण ले सके जैसे हमको उस व्यक्ति को रिंड देना है या नहीं देना है इसका निड़ा हम आराम से सोच बूच से सोच विचार से कर सकते हैं तो जैसे इसके बहुत सारे गुण है वैसे कुछ दोश भी है अब प्रत्यक्ष मौकिक अनुसंधान के कौन-कौन से दोश आये देखते हैं एक तो संबंधित वेक्ति के बारे में जानकारी थोड़ी कैसे थोड़ा विश्वसनीता का आभाव रहता है यानि कि जिस वेक्ति से हम कोई जानकारी ले रहे हैं उस पर हम कैसे विश्वास करें कि वह जो हमें जानकारी दे रहा है वह पूरी तरीके से सही है या गलत है उसी तरीके से अगर विश्वसनीता का आभाव है हम डाउट अनुसंधान का है